इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आप एक WhatsApp Business यूज़ करते हैं तो आपको आपके WhatsApp Business में एक ऑप्शन देखने को मिलता होगा ईमेल का। आप उसमें अपना email id Kaise add कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप अपना email id add करते हैं, जब भी कोई आपके व्हाट्सएप के प्रोफाइल में विजिट करेगा, आपका email id यहाँ पे शो करेगा। अगर उसको बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई सा भी क्वेरी होगा तो आपको आपके ईमेल पे सेंड कर सकता है। तो चलिए यहाँ से हम पहले अपना WhatsApp Business open कर लेते हैं। उसके बाद हमें थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। हमें यहाँ से अपना प्रोफाइल वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। उसके बाद हमें ईमेल के बगल में जो है पेंसिल वाला आइकन शो हो रहा है, हमें इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जो भी अपना email id यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, आपको अपने email id को यहाँ पर इंटर कर लेना है। उसके बाद हमें सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मेरा email id यहाँ पे सक्सेसफुली लग चुका है। अगर आप भी WhatsApp Business use करते हैं तो आप इसी तरीके से अपने प्रोफाइल में अपने email id को ऐड कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें।